नमस्कार, आप देख रहे हैं DRV NEWS. DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं मेघा खाड़े। शाहरुख खान की स्वदेश फिल्म तो आपको याद ही होगी। किस तरीके से शाहरुख खान नासा से अपने गांव आते हैं कुछ दिनों के लिए और वहां पे वो देखते हैं कि लोगों को किन-किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। जब उनको पता चलता है कि उस गांव में बिजली नहीं है तो उस बिजली को लाने के लिए वो काफ़ी तरीके का प्रयास करते हैं और किसी तरीके से गांव में बिजली ला देते हैं। बात करते हैं चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ की, जहां पे बहत्तर घंटों से ज़्यादा बिजली नहीं है। बिजली इतनी अहम सुविधा है कि उस पर बाकी सारी सुविधाएं निर्भर है। आइए देखते हैं कि ये पूरा वाकया क्या है। किसी शहर में बहत्तर घंटे से ज़्यादा बिजली न होना काफ़ी चिंताजनक बात है। आइए जानते हैं कि चंडीगढ़ में बहत्तर घंटे से ज़्यादा बिजली क्यों नहीं है। आइए जानते हैं इसके पीछे की पूरी कहानी। चंडीगढ़ में सोमवार रात से बिजली संकट जारी है। स्थिति ये है कि इन्वर्टर और मोबाइल भी अब डिस्चार्ज हो चुके हैं, जिससे लोग परेशान हैं। हालात इतने खराब हैं कि अस्पतालों ने ऑपरेशन टाल दिए हैं। निजीकरण के विरोध में हड़ताल कर रहे कर्मचारी फॉल्ट सुधारने में तैयार नहीं हैं। ऐसे में हालात से निपटने के लिए प्रशासन को सेना बुलानी पड़ी। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने इस समस्या का संज्ञान लिया और आज बिजली विभाग के चीफ इंजीनियर को पेश होने के लिए कहा है। अगर हड़ताल जारी रही तो गुरुवार तक शहर में बिजली नहीं आएगी। दूसरी ओर अब चंडीगढ़ के प्रशासक गवर्नर बी एल पुरोहित के एडवाइजर ने यूनियन नेताओं की मीटिंग बुला ली है, जिसमें कर्मचारियों की मांगों को लेकर बातचीत चल रही है। सहमति काफी हद तक बनती दिख रही है। ऐसा हुआ तो बिजली संकट जल्द खत्म हो सकता है। बिजली पर काफ़ी सारी अहम सुविधाएं निर्भर हैं, जैसे बिजली नहीं तो पानी नहीं। सोमवार देर रात से बिजली की कटौती होने के बाद अब कई घरों में ना बिजली है ना पानी है। उसी तरीके से सड़कों पर जो ट्रैफिक सिग्नल्स है वो भी काम कर नहीं रहे हैं। इसके चलते ट्रैफिक व्यवस्था भी बंद हो चुकी है। दूसरी ओर देखा जाए तो बिजली कटौती के कारण जो ऑनलाइन कक्षाएं हैं वो भी बंद हो चुके हैं। ऑनलाइन कक्षाएं, ऑनलाइन कोचिंग क्लासेस और बच्चों की पढ़ाई भी काफ़ी प्रभावित हो चुकी है। उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी ये है कि hospitals में भी बिजली की कटौती हो चुकी है। Hospitals में तो बिजली का रहना कितना ही अहम बात है, लेकिन वहाँ पे भी बिजली नहीं है। बिजली कटौती के कारण सरकारी अस्पतालों में सर्जरी टाली जा चुकी है। वहीं पीजीआई भी अलर्ट मोड पर चला गया है ताकि कोई इमरजेंसी के हालात पैदा ना हो। अभी तक शहर के हालात नहीं सुधरे हैं। आधे से ज़्यादा शहर अंधेरे में है। लोगों के mobile, laptop, fridge, TV, inverter अधिक सब बंद पड़े हैं। दुकानों में भी लोगों के काम प्रभावित हो रहे हैं। अगर दो दिन और ऐसे हालात झेलने पड़े तो दिक्कत हो जाएगी।
चंडीगढ़ स्वास्थ्य सेवा निदेशक डॉक्टर सुमन सिंह ने कहा, हमारे पास जनरेटर की तरह एक बैकअप योजना है, लेकिन आप एक जनरेटर पर अस्पताल का 100 प्रतिशत भार नहीं डाल सकते, इसलिए हमें अपनी सर्जरी को स्थगित करना पड़ा। दूसरी ओर बिजली विभाग के निजीकरण का बिजली कर्मचारी विरोध कर रहे हैं। केंद्र शासित प्रदेश के सलाहकार धर्मपाल ने बिजली कर्मचारी संघ के साथ बैठकर हड़ताल खत्म करने के लिए राजी किया, लेकिन अभी तक कोई समाधान नहीं हुआ है। प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों को डर है कि निजीकरण से उनकी सेवा शर्तों में बदलाव आएगा और बिजली दरों में बढ़ोतरी होगी। कर्मचारियों की यूनियन अपनी मांग पर अड़िग है, वह विभाग का निजीकरण नहीं चाहते। इससे पहले मंगलवार को परेड ग्राउंड सेक्टर 17 के सामने पावरमैन यूनियन के प्रदर्शन में कांग्रेस और आप के नेताओं ने आकर इसे बड़ा रूप दे दिया था। प्रशासन और कर्मचारियों की इस लड़ाई में नियमित रूप से बिजली के बिलों का भुगतान करने वाले शहरवासियों को दिक्कतें झेलनी पड़ रही है। निजीकरण का मामला पहली बार नहीं उठा है। जब जब निजीकरण का मामला उठाया गया है तब तब उसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया है, चाहे वो बिजली विभाग हो, बैंक विभाग या कोई अन्य विभाग हो। अब देखना ये है कि सरकार इस समस्या का निवारण किस तरीके से करते हैं। DRV NEWS में बस अभी के लिए इतना ही। DRV NEWS चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस पे कमेंट, इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।